दोस्तों नमस्कार। I hope कि आप अपने परिवार के साथ स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Punjab & Haryana High Court की जो लेटेस्ट वैकेंसी है Judgment Writer की, उसके बारे में। और बहुत सारे स्टूडेंट्स के बहुत सारे डाउट्स हैं कमेंट्स में भी और टेलीग्राम के माध्यम से भी बहुत सारे कमेंट्स रिसीव हो रहे हैं। और आज हम पूरी डिटेल में बात करेंगे, एक एक चीज के ऊपर मतलब थोड़ा सा अच्छे से प्रकाश डालेंगे ताकि कोई भी किसी भी तरह की आपको दिक्कत ना हो। ये एक ऐसा वीडियो रहेगा कि पूरी की पूरी जानकारी शुरू से लेके एंड तक किस तरह की डिक्टेशन होगी, क्या स्पीड होगी, कितनी गलतियां परमिसिबल है, किस तरह का मैटर आता है, एज क्राइटेरिया क्या है, रिलैक्सेशन क्या है, सैलरी क्या है, किस तरह का वर्क कल्चर है, जो भी चीजें हैं टोटली आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक टिके रहिएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के गाइडेंस के वीडियो मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूं। और मैं भी इसी पोस्ट से रिजाइन करके आया हूं, तो आज उसके बारे में भी अंत में मैं थोड़ी सी ज्यादा बात नहीं करूंगा, उसके बारे में पूरा डेडिकेटेड वीडियो चैनल पे क्योंकि ऑलरेडी है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस वैकेंसी के बारे में Judgment Writer की। तो मैंने ये जो वैकेंसी ओपन कर रखी है आपके सामने, ये 2024 की वैकेंसी नहीं है। आप थोड़ा सा इसको जाके गो थ्रू कर सकते हैं, क्योंकि हम लेटेस्ट वैकेंसी पढ़ते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कई बार हमें पिछली इससे पुरानी वैकेंसी में पढ़नी पड़ती है। तो ये 2013 की वैकेंसी है, तो इसमें जो चीजें हैं वो चीजें लगभग सारी इसमें हैं, लेकिन थोड़ा सा कुछ बदलाव भी है। वो पूरा जब वीडियो डिस्कस हो जाएगा पूरे वीडियो में तब आप समझ पाएंगे। तो ये 2013 की वैकेंसी है जब निकली थी। उसके बाद 13 में I think 20 vacancies आई थी। उसके बाद 2014 में 2014 में 14 वैकेंसी आई थी। और जहां तक मेरा आ, मतलब आ, विचार है, जो भी मुझे समझ में आता है, इसके बीच में कभी जेडब्ल्यू की वैकेंसी नहीं आई। बीच में स्टेनोटाइपिस्ट की भी आई, सीनियर स्केल स्टेनोग्राफर की भी मेरे ख्याल से 2 बार से ज्यादा आ चुकी है, और I think judgment writer की नहीं आई। आई हो तो प्लीज आप बताइएगा, लेकिन जहां तक मुझे लगता है 2014 के बाद ये वैकेंसी अभी आ रही है। और जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हैं, इसी से थोड़ा सा मैं आपको कंक्लूड कर दूं कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि पे स्केल लिखा हुआ है, लेकिन अभी जो वैकेंसी है उसमें पे स्केल नहीं लिखा हुआ है। तो उसके बारे में हम अभी लेटेस्ट वैकेंसी से बात करना शुरू करते हैं ताकि आपको थोड़ा सा क्लैरिटी मिले।
तो सबसे पहले ये 10 नौ 2024 को ये वैकेंसी एडवर्टाइज हुई है। ये एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर है, जो भी एडवर्टीजमेंट का नंबर होता है ये वो है। और अप्लाई कब से कर सकते हैं हम? 10 नौ से इसको आप भरना शुरू मतलब कर चुके होंगे बहुत सारे स्टूडेंट। और लास्ट डेट जो है वो 1 अक्टूबर है, तो आप उससे दो चार दिन पहले ही फिल कर लें, लास्ट डेट की इंतजार ना करें, ठीक है। एक दस दो हजार चौबीस ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। टोटल जो वैकेंसी है वो है 33 और इसमें जनरल की जो वैकेंसी है वो 27। और जनरल की बहुत अच्छी वैकेंसी रहती है, जब भी इस तरह की हाई कोर्ट में पोस्टें आती हैं तो वहां पे जनरल की वैकेंसी काफी ज्यादा रहती है। उसके बाद अगर कैटेगरी वाली बात करें एक्स सर्विसमैन की, और जो पीएच कैटेगरी है फिजिकली हैंडीकैप वाली, उसमें भी पोस्ट है। तो ये पोस्टें टोटल हैं और हर एडवर्टीजमेंट में ये जरूर लिखा होता है कि पोस्टें डिक्रीज भी हो सकती है, इंक्रीज भी हो सकती है। ये आ, मतलब जो भी डिपार्टमेंट है उसका राइट होता है। उसके बाद हम बात करें एज की, तो एज जो है आ, थोड़ा सा इसको और एक्सपेंड कर लेते हैं, हाँ अब ठीक है। तो एज जो है मिनिमम जो एज है वो 21 इयर्स होनी चाहिए, मिनिमम है, मतलब एटीन नहीं चलेगी, मिनिमम से मिनिमम 21 तो होनी चाहिए, इससे कम नहीं चलेगी। और 21 कब तक होनी चाहिए? 1 अक्टूबर 2024। ये वाली जो एज है हमारी, या तो मिनिमम या मैक्सिमम, तो इस डेट तक वो काउंट होगी जब तक ये फॉर्म भरने की डेट है। और जो ज्यादा से ज्यादा एज हो सकती है वो कितनी? 30 इयर्स। और उसके बाद रिलैक्सेशन की बात करें तो जो पर्सन है डिसेबिलिटी वाले उनको 10 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। और एक्स सर्विसमैन है उन्होंने जितनी भी सर्विस की हो, अपना जो उनका कार्यकाल रहा हो जो डिफेंस सर्विस का, उसके प्लस 3 इयर्स उनको ये रिलैक्सेशन मिलने वाला है। गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए जो एज का क्राइटेरिया है वो 40 साल तक है, मतलब 40 इयर्स के आप अगर हैं और अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं, गवर्नमेंट जॉब छोड़ चुके हैं तो काउंट नहीं होगा। अगर आप कंटिन्यूएशन में है, मतलब अभी गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, वो भी परमानेंट नेचर की, एडहोक या फिर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस वाली इसमें काउंट नहीं होगी, तो आप ये ध्यान रखिएगा। अब एक सवाल और भी आ, कुछ आ रहे थे कमेंट्स, वो ये क्या था कि क्या मैं मान लो जैसे हम स्टेनो हैं तो हम स्टेनो की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, या हम किसी और पोस्ट पे हैं और हम अभी स्टेनो की तैयारी कर रहे हैं, मतलब हमने स्टेनो सीख रखे, हम भी अपीयर होना चाह रहे हैं, तो आप अगर अदर किसी पोस्ट पे हैं, क्लरिकल पोस्ट पे, तब भी आप इस फॉर्म को मतलब एज का रिलैक्सेशन ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो रिलैक्सेशन लिखा हुआ है, इसमें सिर्फ यही लिखा हुआ है कि आप अगर for candidates who are already working in the government department, semi government corporation board, the upper upper age limit shall be 40 years. इसमें ऐसा कहीं नहीं लिखा गया है कि आप किस पोस्ट पे हैं, आप गवर्नमेंट जॉब में हैं, कंटिन्यूएशन में है, तो ये रिलैक्सेशन आपको मिल सकता है, ऐसा एडवर्टीजमेंट के हिसाब से नजर आ रहा है। तो इसमें पोस्ट का कोई इशू नहीं दिया गया है। अब बात करें क्वालिफिकेशन की, तो जो क्वालिफिकेशन है जेडब्ल्यू के लिए, the candidate applying for the post of JW should be at least at least graduate, मतलब आप ग्रेजुएट होने चाहिए, और इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट मतलब उससे सिमिलर कोई और भी डिग्री हो सकती है ग्रेजुएशन से सिमिलर। और further the candidate should have proficiency in operation of computer. यहाँ पे एक टेस्ट होता है जो होता है एक्सेल का, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, वो 10 नंबर का हमारा रहेगा। उसमें हमें क्वालिफाइंग नेचर, मतलब उसमें हमें 4 नंबर लेने हैं। अगर हमारा ये एग्जाम क्वालिफाई हो जाता है तब हम एलिजिबल होते हैं नेक्स्ट एग्जाम जो कि shorthand स्किल टेस्ट रहेगा 120 WPM का। उसमें 10 मिनट की आपकी डिक्टेशन रहेगी, कॉन्टिन्यू कॉन्टिन्यूअस स्पेल पे, उसमें कोई ब्रेक नहीं है। जैसे रिपोर्टर का एग्जाम होता है ना 160 WPM का, वहां पे एक मिनट का ब्रेक होता है जो विधानसभा का होता है, लेकिन इसमें कोई ब्रेक नहीं है। 10 मिनट की लगातार डिक्टेशन है, 120 WPM, 1200 words. और जो ट्रांसक्रिप्शन करनी है, जब आप उसको नोट डाउन कर लेंगे डिक्टेशन को, जब आप उसको ट्रांसक्राइब करेंगे तो ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड मिनिमम 24 WPM required है। मतलब जैसे अदर एग्जाम होते हैं ना, जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का होता है, वहां 20 WPM required होती है, लेकिन यहाँ पे 24 WPM आपकी वो ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड आनी चाहिए, ये मिनिमम है। उसके बाद बात करते हैं, हाँ इसी में बात कर लेते हैं क्योंकि ये चीज आगे नहीं आएगी कि एग्जाम का मैटर कैसा आता है। देखिए अभी तक ये जो दो एग्जाम हुए हैं 13 और 14 का, इसमें लीगल डिक्टेशन आई है, मतलब जजमेंट आई है। कई बार डिक्टेशन ऐसी होती है कि मान लो उसमें अगर कोई नाम भी आ रहे हैं तो वो कंटिन्यूएशन में एक ऐसा पैसेज होगा जो फ्लो में होगा। ऐसा नहीं होता कि बहुत ज्यादा टफ है, टफ नहीं होता, फ्लो वाला पैसेज होता है, डिक्टेशन बहुत अच्छी होती है। और 2013-14 तक स्पीकर यूज नहीं होते थे, लेकिन अब जो पास प्रैक्टिस बन चुकी है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की, वही प्रैक्टिस I think इसमें भी हो सकती है, इंप्लीमेंट हो सकती है। ना भी हो तो कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि जहां पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम हो जाते हैं वहां चांसेस रहते हैं कि कोई आके भी डिक्टेशन बोल देता है, लेकिन जब नंबर ऑफ स्टूडेंट बहुत ज्यादा हो जाते हैं तब डेफिनेटली स्पीकर का यूज किया जाता है। तो जहां तक मुझे लगता है कि शायद अगर स्टूडेंट कम रहे तो मैनुअल भी बोली जा सकती है, अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट काफी ज्यादा हो गए तो ये डिक्टेशन स्पीकर पे भी हो सकती है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। अब फीस की बात करें तो फीस रहेगी जनरल कैटेगरी के लिए 1000 और बाकी सभी के लिए 800। और रिजर्वेशन का, अब रिजर्वेशन के बारे में एक सवाल आता है, क्या मैं जनरल कैटेगरी में भरूं क्योंकि पोस्टें बहुत ज्यादा हैं, या फिर कैटेगरी में भरूं? देखिए दो चीजें होती हैं, आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो अगर आप जनरल में हैं तो जनरल में भरिए, कैटेगरी में है तो कैटेगरी में भरिए। आपकी तैयारी अच्छी नहीं है तभी हमें सोचना पड़ता है फिर अब कैसे करें, ठीक है ना। क्योंकि <clears throat> अगर कैटेगरी में है तो अगर आप ज्यादा अच्छे से कर लेते हैं तो हो सकता है कि आप जनरल कैटेगरी में भी काउंट हो जाएं, लेकिन जनरल कैटेगरी वाला कभी भी दूसरी कैटेगरी में काउंट नहीं होता है। ये आपने शायद पहले भी ये चीज कहीं ना कहीं सुनी समझी जरूर होगी। तो रिजर्वेशन का, और इसमें कुछ एनेक्सर है, उसका आप ध्यान रखिएगा कि कौन सा एनेक्सर है जो आपको कैटेगरी के लिए देना है। और एक एनेक्सर है एनओसी का, अगर आप कंटिन्यूएशन मतलब सर्विस के कंटिन्यूएशन में है तो वो आपको एनओसी लेना जरूरी है। और एक एनेक्सर और है उसमें जो थर्ड एनेक्सर है और फोर्थ एनेक्सर। फोर्थ एनेक्सर क्या है कि उसमें अगर आप जॉब छोड़ चुके हैं तो आपको प्रीवियस जो एम्प्लॉयमेंट है उसकी डिटेल जरूर भरनी है। और जो थर्ड वाला है, थर्ड वाले में जो अंडरटेकिंग है, आपका कोई अगर रिलेटिव हाई कोर्ट में जॉब करता है तो आपको उसका सारे पर्टिकुलर्स, उसकी डिटेल आपको उस एनेक्सचर में देनी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एनेक्सचर हैं। और बाकी तो रूटीन की चीजें हैं कि आपको फॉर्म कैसे भरना है, इंस्ट्रक्शंस क्या है, वो फॉर्म भरते हुए आप पढ़ लेंगे, उसमें कोई बहुत ज्यादा बात बताने की नहीं है। और मोड ऑफ सिलेक्शन वही है जो मैं आपको बता चुका हूँ, 120 डब्ल्यूपीएम और 10 मिनट की डिक्टेशन, 24 का ट्रांसक्रिप्शन और 5% की जो मिस्टेक्स हैं। लेकिन आप 5% को ये मत मान के चलिए कि 60 मिस्टेक वाले सेलेक्ट हो जाएंगे। देखिए बहुत बार ऐसा रहता है कि अब जो shorthand का लेवल है वो बहुत अच्छा होता जा रहा है स्टूडेंट का, क्योंकि पहले के टाइम में इतनी ज्यादा प्रिपरेशन, इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी, इतनी सारी चीजें नहीं थी और स्टूडेंट्स की कहें कि इंग्लिश भी मतलब उस लेवल की नहीं। आज की डेट में इतनी टेक्नोलॉजी है, हर व्यक्ति घर बैठे बहुत कुछ सीख सकता है, बहुत अच्छी अपनी shorthand को कर सकता है, ट्रांसक्रिप्शन को कर सकता है और अपनी वोकैबुलरी को, इंग्लिश को, सबको बहुत एनहांस कर सकता है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम कर सकते हैं। तो अब जो मेरिट है वो मतलब अच्छी मेरिट जाती है कि मतलब बहुत बढ़िया आप करेंगे, बहुत अच्छे से तैयारी करेंगे तभी आपका सिलेक्शन होगा। और दूसरी चीज एक और भी होती है कि जब 120 डब्ल्यूपीएम सुनते हैं, आधे स्टूडेंट तो वैसे ही खिसक लेते हैं कि नहीं 120 डब्ल्यूपीएम मेरी तो स्पीड ही 100 है, चाहे पेपर 4-6 महीने बाद होना हो, क्योंकि टेंटेटिवली अप्रोक्सीमेटली जब जब एडवर्टीजमेंट आती है अप्रोक्स 4 मंथ तो लग ही जाते हैं, जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ये कोई आ, कहीं से मैं आपको अपडेट लेके नहीं दे रहा हूं, but it is my personal opinion, इतना टाइम लग जाता है। तो 120 डब्ल्यूपीएम करने के लिए तैयारी बेस्ट होनी चाहिए, क्या क्या चीजों को अच्छा करना है ये भी मैं अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा। आज सिर्फ एडवर्टीजमेंट की बात करेंगे, तैयारी कैसे करनी है, क्या-क्या करना है, उसका वीडियो हम अलग से बनाएंगे। तो और, और जो एडमिट कार्ड है वो हमेशा ऑनलाइन ही आते हैं वेबसाइट पे। आप कभी भी ये मत वेट करिएगा कि घर पे आपके आएगा, आपको टच में रहना पड़ेगा वेबसाइट के। हाई कोर्ट की जो वेबसाइट है उसके लिए आपको टच में रहना पड़ेगा। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन इन्होंने यही लिखा है, आप ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करते रहिए, आप अपना जो ईमेल है उसको भी रेगुलरली चेक करते रहिए, ठीक है। और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है, आप फॉर्म भरेंगे बहुत सारी चीजें पढ़ने के बाद, और एक अलग से नेक्स्ट वो पीडीएफ दिया हुआ है, आप उसको भी पढ़ लें ताकि आप जब फॉर्म भरें तो कोई गलती ना हो। और इसमें एक चीज और भी कही गई है कि मान लो कोई दो फॉर्म भर देता है एक के बदले, तो उसका जो लेटेस्ट फॉर्म है वही कंसीडर होगा, उसका पिछला फॉर्म कंसीडर नहीं होगा। तो ये कुछ चीजें हैं, बाकी तो ऑनलाइन वाला, और कोशिश करूंगा मैं अगर किसी स्टूडेंट का फॉर्म भरते हुए मैं वीडियो बना सकूं तो मैं वीडियो भी बना दूंगा कि किस तरह से फॉर्म भरना है। अगर आपको कोई किसी भी तरह का इश्यू हो तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। और थंबनेल पे आपने देखा कि मैंने लिखा था कि मैंने भी इस पोस्ट से रिजाइन किया, और मैंने क्यों रिजाइन किया अगर आप जानना चाहते हैं, वैसे तो मैंने वीडियो डाला हुआ है चैनल पे, अगर आप फिर से कहेंगे तो अगले वीडियो में अगर कमेंट आएंगे कुछ की जानना चाहते हैं कि क्या था, क्यों आपने छोड़ दी जॉब, और किस तरह का वर्क कल्चर है, किस तरह की स्ट्रेटेजी से हम अच्छे से काम कर सकते हैं, तो सारी चीजें मैं आपसे शेयर करूंगा अगले वीडियो में। तो आप जरूर कमेंट करिएगा, आपको किसी भी तरह का डाउट आए, कुछ भी पूछना चाहें, किसी भी तरह की गाइडेंस चाहिए। हाँ, एक चीज और अनाउंस कर देता हूँ, इस चैनल पे हम तैयारी करना शुरू करेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट भी और पेड बैच भी, दोनों हम स्टार्ट करेंगे। और देखते हैं कि आप में से कितने स्टूडेंट तैयारी करने वाले हैं, क्योंकि अब कोई भी पेड बैच शुरू किया जाएगा तो चेक करेंगे हम कि कितने स्टूडेंट उसमें इन्वॉल्व होना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि थोड़े से दो चार पांच स्टूडेंट में ना तो माहौल बनता, ना ही तैयारी करने का कोई बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को भी मजा आता। तो अगर स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ ज्यादा होगी तभी हम कोई पेड बैच बनाएंगे, अदरवाइज हम इसी चैनल पे एक आध जो डिक्टेशन का वीडियो हम चाहे डेली प्रोवाइड कर दें, गाइडेंस तो आपको मिलती रहेगी। तो इस तरह से हम करने वाले हैं। आपका क्या विचार है, कितने लोग करने वाले हैं, कितने लोग इस वीडियो को देख के आप कमेंट करेंगे, उसी के हिसाब से हम अगले वीडियो की प्रिपरेशन करेंगे। So wish you all the best. I hope कि मैं आपको सब कुछ बता पाया इस पंद्रह मिनट में कि क्या-क्या चीजें आपको ध्यान रखनी है। Thank you so much, wish you all the best.